भारत की रेटेल सेक्टर की ग्रोथ अगले कुछ सालों में पहले की तुलना में सुस्त रहने की उमीद है या आखर सामने आहीं इंडिया रेटेल रिपोर्ट में रिपोर्ट के अंसार रेटेल सेक्टर के गले तीन साल में लगबग 16 फीसद की दर से बढ़ने की उमीद है जबकि पहले के सालों में रेटेल सेक्टर की ग्रोथ 18 फीसद रही है रिपोर्ट में कहा गया है कि मौझूदा समय में रेटेल मार्केट 38,93,425 करोन रुपे का है अनमान है कि 2017 तक देश का रेटेल मार्केट 61,56,333 करोन रुपे से ज़्यादा का हो सकता है अगर मौजूदा समय की बात करें तो कपड़ों का रेटेल मार्केट 3,24,500 करोन रुपे का है तो यह लगबग 21 फीजदी की दर से बढ़ रहा है अनमान है कि इस मार्केट में मौडर्न रेटेल का हिस्ता 42.1 फीजद है और यहां जादा तेजी से बढ़ेगा बता दें कि इमेज़ेस ग्रुप इंडिया रेटेल रिपोर्ट हर दो साल में एक बार प्रकाशित करता है नेक्स नान नियूस के दिल्ली से कैटरी गुपता की रिपोर्ट